हाय फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ बहुत ही चटपटी मसालेदार chana dal recipe शेयर करने वाली हूँ। आप लोग इस रेसिपी को एक बार मेरे तरीके से ज़रूर बनाना, आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आने वाली है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। चना दाल बनाने के लिए यहाँ पे मैंने 250 ग्राम चना दाल को अच्छी तरीके से धोकर पानी में भिगा लिया है। इसे हमें 30 मिनट तक भिगाना है ताकि ये थोड़ी फूल जाए। अब हम मसाला पीस लेंगे। तो यहाँ पे मैंने मसाले में एक टमाटर ले लिया है। ये बड़े साइज़ का टमाटर है जिसे मैंने कट कर लिया है। छः से सात सूखी लाल मिर्च ले ली है मैंने। दो यहाँ पे देखिए मैंने ले ली है इलायची, हरी इलायची, चार लौंग, दस से बारह काली मिर्च, एक चम्मच मैंने भरकर यहाँ पे ज़ीरा लिया है और तीन लहसुन की कलियाँ ली है। तो इन सभी मसालों को हमें ग्राइंडर में डाल लेना है। मसालों को ग्राइंडर में डाल लिया है हमने। अब हम इसमें डालेंगे आधा ग्लास पानी और हमें यहाँ पे बिल्कुल बारीक सा मसाला पीस कर तैयार कर लेना है। तो ये देखिए हमने यहाँ पे आधा ग्लास पानी डालकर मसाले को बिल्कुल बारीक पीस लिया है। अब हमें कुकर ले लेना है। इसमें हम डालेंगे दो बड़े चम्मच तेल। तेल जैसे ही अच्छा गर्म हो जाता है तो इसमें हम कुछ गर्म मसाले डालेंगे। एक मैं डाल रही हूँ गर्म मसालों में बड़ी इलायची, तीन दालचीनी के टुकड़े, दो से तीन तेज़पत्ता, तेज़पत्ते को मैंने तोड़ दिया है। एक हम इसमें डाल देंगे प्याज। तो ये एक बड़े साइज़ की प्याज है, प्याज को मैंने रफली कट की हूँ। प्याज हम डाल लेंगे। प्याज डालने के बाद अब हमें यहाँ पे प्याज को चला लेना है और इसे तब तक भूनना है जब तक प्याज हल्की हल्की सी ब्राउन नहीं हो जाती, तब तक हम यहाँ प्याज को भून लेंगे। तो ये देखिए प्याज जो है हल्की हल्की सी ब्राउन हो चुकी है। अब हम इसमें डालेंगे चार हरी मिर्च। हरी मिर्च को मैंने बीच से कट कर ली हूँ। हरी मिर्च को डालने के बाद थोड़ा सा हरी मिर्च को हम फ्राई कर देंगे तेल में। अब हम इसमें डालेंगे मसाला। तो जो मसाला हमने पीसा था टमाटर सूखी लाल मिर्च का, वो हम इसमें ऐड कर लेंगे। मसाला डालने के बाद हम इसमें डालेंगे एक चम्मच, छोटे चम्मच से हल्दी पाउडर। अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग हम डाल देंगे नमक। नमक डालने के बाद अब सभी मसालों को हमें बिल्कुल अच्छी तरीके से मिक्स कर देना है ताकि सारी चीज़ें आपस में अच्छी तरीके से मिक्स हो जाए। अब हम इसे ढक कर पकाएंगे कम से कम तीन से चार मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर, ताकि मसाले अच्छे से पक जाए।
तो देखिए, तीन मिनट हो चुका है। तीन मिनट तक मैंने इसे मीडियम फ्लेम पर पका लिया है और आप देख सकते हैं मसाला बिल्कुल अच्छी तरीके से पक चुका है। अब हम इसमें डाल लेंगे चना दाल। तो दाल को एक बार अच्छे से धो लेना है। धोने के बाद हमें इसमें दाल को ऐड कर लेना है। दाल डालकर दाल को अच्छे से मिक्स कर देंगे और मसाले के साथ हम यहाँ पे दाल को दो से तीन मिनट के लिए भून लेंगे। भूनने के बाद अब इसमें हम डाल देंगे पानी। तो यहाँ पे 250 ग्राम दाल के लिए मैं यहाँ पे ढाई ग्लास पानी डाल रही हूँ। पानी डालने के बाद अब इस पॉइंट पर आप चेक कर लीजिए, अगर आपको नमक कम लगता है तो आप नमक ऐड कर लीजिए। इसके बाद हम कुकर का ढक्कन लगा देंगे और हाई फ्लेम पर हम यहाँ पे दाल को पकने के लिए रख देंगे। जैसे ही एक सीटी आ जाती है, फ्लेम को बिल्कुल लो कर देना है और लो फ्लेम पर हमें यहाँ पे पाँच मिनट तक पका लेना है। प्रेशर को अपने आप रिलीज़ होने देंगे, उसके बाद हम यहाँ पे कुकर का ढक्कन खोल लेंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे दाल जो है हमारी अच्छी तरीके से पक चुकी है और इस तरीके से ही हमें रखना है, ज़्यादा पूरी तरीके से इसे गला नहीं देना है। और आप देख सकते हैं पानी इसमें बिल्कुल अच्छे से मिक्स हो गया है, कहीं भी पानी अलग और दाल अलग नहीं है। तो कभी भी चने दाल को आप गलाएँ तो पहले उसे हाई फ्लेम पर रखिए, जैसी ही एक सीटी आ जाती है तो फ्लेम को लो करके लो फ्लेम पर धीरे धीरे हमें पकने देना है ताकि पानी अच्छे से मिक्स हो जाए। तो दाल आप देख सकते हैं गल चुकी है हमारी। तो अब हम इसे किसी बर्तन में निकाल लेंगे और अब ऊपर से हम इसे तड़का देंगे। तो चलिए तड़का रेडी कर लेते हैं। तड़के के लिए आप कोई भी बर्तन ले लीजिए, उसमें एक बड़े चम्मच हम डालेंगे तेल। जैसे ही तेल अच्छा गर्म हो जाता है तो छः से सात हम इसमें डाल देंगे करी पत्ते, दो हम डाल देंगे सूखी लाल मिर्च, छः से सात बारीक कटे हुए लहसुन। लहसुन से दाल में बहुत अच्छा टेस्ट आता है। जब भी आप dalfry करेंगे तो उसमें लहसुन अगर आप इस तरीके से फ्राई करते हुए डाल देते हैं तो बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो ये देखिए, ये हमारा तड़का रेडी हो चुका है। अब इसे हम बस दाल में पलट देंगे। तो ये हमारी चना दाल रेडी हो चुकी है। आप लोग एक बार इस रेसिपी को मेरे तरीके से ज़रूर बनाना और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि आपको रेसिपी कैसी लगी। चैनल पर अगर आप नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिए। मैं ऐसी अमेजिंग रेसिपीज़ आपके लिए लेकर आती रहूँगी।